तीस साल पूरे होने पर श्री राजिश्वरे जुल्रे लाया है बंपर प्राइस 10,000 रुपए के सोने के आभूशन खरीदे और चीतिये कार, टू वीलर्स, लाप्टॉप और मुबाइल्स साथ ही धेर सारे पुरस्कार जीतने का मौका पाईए सिर्फ यही नहीं बलके श्री राजिश्वरे जुल्रे से एक्स्चेंज करने पर अधिक लाब पाईए और पूरे अंडमान में में किंग चार्जर सबसे कम दाम में पाईए श्री राजिश्वरी जुल्री अबदिन बजार पोर्ड ब्लेर फोर नमबर 03192-23382 आप सभी को नमस्कार और बहुत बहुत धन्यवाद कि आप लोग एक बहुत ही इंपोर्टन प्रस कॉन्फरेंस के लिए यहां आए हुए है मेरा सबसे पहले मैं जो बोलूँगा उससे पहले मैं ये बताना चाता हूँ मैं अब अजैबन निकुबार के मेंबर और पार्रिमेंट श्री विष्णु पद राय जी हमारे अनलबन निकुबार के लेठरेंट गवरनर साथ प्लेस हमारे चीफ सेकेटरी साथ से ये निवेदर है कि आप मेरा ये स्नीज को सुनिए और आप सेडन इंस्पेक्ट करिए जगा पे पहुच कर इवन मेरा रिक्वेस्ट सेकेटरी आईपी एंटी और डिरेक्टर से भी है मैं हाल में ही चिनई से वापस पूर्बलर लाटा हूँ मेरी माता जी कर सरजरी कराके मैं केके नगर गज़ता उसमें रुगा और वहां में देखने को बड़ा अजीब सा चीज वहां में नजर आई मुझे और मैं पता करा कि क्यों ये इतना गंदा है क्यों मेंटेनेंस नहीं है तब जाके मुझे जो वहां के लोगों से जानकरी मिली मैं ये आपसे शेर कर रहा हूँ और मेरा ये जो इन्फोर्मेशन है ये मेरा रिक्वेस्ट आई पी एंटी डिरेक्टर सेकेटरी लेफ्टन गवर्नर साब सीफ सेकेटरी साब और हमारे मेंबर आप पार्लिमेंट से कि आप इस पर गौर करिए सबसे पहले मुझे ये पता चला है कि वेल्लचरी करके एक जगा है चिनई में जहां पे अंड़मान निकोबार बहवन के लिए बूमी दी गई थी डाई एकड की ओभी नाइटी नाइटी वन में आज तक वो जमीन ऐसी ही ब्लैंक पड़ी भी है केके नगर गेस्टोस जो है वो CPWD की है जो की एनमेन निकोबार एडमिस्टेशन हमारा आईप एंटी उसे लीस या रेंट अब सोचिए लेके चला रही है वो भी आपका फर्स्ट फ्लोर एंड सेकेंड फ्लोर ग्राउंड फ्लोर जो है वो CPWD की हाथ में है जब मैंने और जानकारी प्राप्त करनी की कोशिश की तो मुझे ये पता चला कि यहाँ पे मेंटेनेंस का काम जो है वो CPWD देखती है क्योंकि बिल्डिंग उनकी है और हमने कई बार ये मुझे केके नगर गेस्टोस से लोग बता है उनके स्टाफ कई बार जो है हमने CPWD स से कहा है मेंटेनेंस के लिए पर वो मेंटेनेंस नहीं कर रही है बिल्डिंग जो है इदम क्रैक है क्रैक होंके गिर रही है और इस तरह हालत में है हमारा केके नगर गेस्ट आउस चिन्हीं में अंडमन बहुन तो मेरा सावाल एड्मिस्टेशन से ये है कि जब वेलेचरी म आपको धाई एकर जमीन 91 में मिली है तो उसमें आप क्यों नहीं अपना खूद का अंडमन भवनवा में कंस्ट्रट किये कई साल हो चुकिये आप लिस में क्यों हो दूसरी चीज जो मुझे देखने में आई है यह बड़ा दुकत खराब बात है कि हमारा एंडमन निकोबार एडमिस्टेशन ने यह कहा है डिकलेर भी किया है कि पेशेंट जो है वो केके नगर गेस्ट हूस में रुकेंगे और जो नॉर्मल अदमी है अगर केके गेस्ट हूस में वेकंसी है तो वहाँ पर रूख सकते या आप अन्यनगर गेस्ट हूस पर पर देखा गया यह है जैसा मैंने आपको पहले कहा अभी मान लीजिए आप एक बड़ा सजरी करके आए हो तो आप पहला बात तो फर्स्ट फ्लोर और सेकेंड फ्लोर तक चली नहीं सकते हो वहाँ पर सीड़ी है लिफ्ट है नहीं तो पेशेंट जाए तो कैसा जाए फर्स कर रहे हैं जो रेगुलर है पर्मेनेंट है वहाँ पे एक है जो रूम भी देखता है साफ करता है जाडू भी लगाता है पानी भी देता है सभी करता है और जो पर्मेनेंट स्टाफ है वहाँ पे कुक बनके बैठे वे हैं आपका भी तीन मैना होने को आया है मैं डिरेक्ट अगर IP&T से पुछना चाहूंगा इवन सेकेटरी IP&T से आपकी तरफ से एक लेटर पास वी थी कि जो करमचरी है वो अपना काम करेंगे किचेन को आप बंद कर दीजे या प्राविटाइजेशन कर दीजे तो ये अब तक इंप्लिमेंट क्यों नहीं हुआ है आपका स्टाफ बराबर काम क्यों नहीं कर रहे है जो जिस पे वो रिक्वीट वे हैं दूसरा चीज़ एक DRM को आप लगड़ रहे हों जब आगे मैं और पता करा तो ये पता चला है मुझे आपका अन्नानगर गैस्टोस में एक असिस्टेंट मनेजर है मिस्टर कृष्ण कुमार बोलके साथ साल हो गया है उसको वो यहां से गया था ट्रीटमेंट के लिए उसको वन सेट पैरलाइज वी थी अच्छा से सुनिए बात वो पैरलाइज में ट्रीटमेंट के लिए गया है आज वो असिस्टेंट मेलेजर का पोस्ट होल्ड कर रहा है वहां पे किस बेसिस में क्या उसका ट्रांस्वर हुआ या उसको पोस्ट दिया गया है जब आगे और पता किया तो मुझे यह पता चला डिया सी जो हमारा विक्तर साब ते वो रिटैर हो गया जब वो रिटैर और पीड़ी को दिया चार्ज पीड़ी वाला वो जब रिटैर हुआ तो इनको चार्ज दिया मिस्टर कृष्ण कुमार को तो क्या साथ साल लगता है कि एक परल्लैस पेशन को आज वहां बैटा हुआ है किस बेसिस में बैटा हुआ है उनका ट्रांस्वर क्यों नहीं हो रह और वहां पर बैठके मोनोपॉली किया जा रहा है जैसा कि आपने सुना हुआ था बीच में सैक्लोन आया था पॉंडेचरी आपका चिनाई वेगारा सब जगा पे पानी भर गया था वहां पे इन्हों ने क्या किया बेस में यह अनानगर की बता रहा हूं बेस में पीलेवड़ी ओफिस है पानी जब बर गया था इनको 306 रूम नमर अनानगर वह अलॉट्मेंट किया गया है उसका बाद इन्हों ने क्या करा आपका जो डैनी ग्रूम है उसको भी आदा पीण आनगरश pope until video क्यों क्यों खरा रहे हो तो मेरा यह रिक्वेष्ट है यह जो ओनोपुली में चला जा रहा है और जो खील किया जा रहा है इस से तुरंध बंडarti किया जाए और मिस्टर किष्ण खुमार को इंबीडेटली वहां से ट्रांसवर किया जाए साथ साल हो गया है उनका वाँ पे तिसरी बात अगर एक पेशन्ट गिये ट्रीट्मेंट में सरजरी करा क्या अगर आया है केके नगर में ओ रह रहा है क्या आप पेशन्ट को साथ दिन होगा तो निकाल लोगे रूम से ये मेरे आको देखी बात है रूम नंबर उनिस में एक पेशन्ट रुगा वाता मिस्टर सुरेश वो फादर है और चर्च का फादर है वो और वो ग्यारा चर्मा टिटियाई कॉल्णी के वा रहता है टिटियाई कॉलेज के पास में उनका बहुत बड़ा सरजरी हुआ है साथ दिन होने के बाद उसको रूम से निकार दिया गया है उसका शिकायट मैंने वहाँ पे की तो मुझे ये बोला गया कि वो बोला है कि मेरा रिलेटिव है मैं उनके घर जा रहा हूँ तो जब मैंने सुरेज जी से पुछा तो उन्होंने कहा सर अगर मेरा रिलेटिव होता तो मैं गेस्ट आउस में आके क्यों रुखता मेरा 25 को फ्लाइट है सर और अभी सेटड़े को मुझे निकाल रहे है रूम से दो दीन का बात है सर संड़े मंडे तूजडे को मेरा फ्ल साब ये साब हो रहा है हमारे एंडमन लोगों के साथ ये साब हो रहा है आई पी एंटी के डिरेक्टर साब सेकेटरी साब और एलजी साब सुनिए ये है रियालिटी अगर मेरा स्टेटमेंट में आप लोगों को कोई भी जगा गलत लगे आप मुझे बुला के पूछ सकते वो क्योंकि पोर्ट बेर से लोग जाते हैं अपना इलाज के लिए गुमने के लिए नहीं जाते हैं केके नगर में एक तो वहाँ पे लिफ्ट नहीं है आपने सीपी लिए की कौटर रिलीज में लेके रखी हुए कई सालों से आप पेशन्ट चले तो कैसे चले और आपने डि तो अब भी तक आप वहाँ पे मिल्डिंग क्यों नहीं बनाएं क्यों आप लिफ्ट में ओसीपी लुडी कौटर में और जो कैंटीन चल रही है यह आपके स्टाफ के जोरा चल रही है क्या आप लोग को इसका रविनियू आती है जो कैंटीन से जितने लोग केके नगर गै यह बीच में सबका अपस में बढ़ता है यह मोनोपोली मतलब यहां का लोग जाए एक तो वहाँ एक अंजान जगा जाते हैं और वहाँ पे अंजामान गेस्टों से अपना गेस्टों से करके लोग जाके रहते हैं उनका साथ ऐसा बढ़ताओं किया जाता है और तो और सु वोग मुझे जब सुना वो मेरे पास माया बोला किया है अमला सर ना तो रूम में टीवी है शारा रूम में टीवी लगा के रखे है अंडमान के लोग आते हैं वो लोग हिंदी चैनल फिर्फर करते हैं या पे सब साउथ इंडियान का चैनल चल रहा है पूचे पुछने पर वो कुछ नहीं बोलते हैं दूसरी चीज़ फ्रीज है नौन वर्किंग बेसेस में फॉटरबल फ्रेज एसी है नौट वर्किंग पोजिशन में पॉर या काइन इन्फोरमेशन केके नगर में टोटल 24 रूम से जिसमें से 17 रूम है आपका एसी चार रूम है नौन एसी तीन विए पी के लिए ओ सौरी एड्मिस्टेशन का उसमें रिजर्व रहता है इन सेमर्जनसी में कोई पॉट जाए तो उनको देने के लिए जो कि चीफ-सेक्रेटरी दे सकता है आपका एलजी साब दे सकता है आपका एंपी साब सकता है तो इतना सब कुछ हो के यह क्यू नही तो आप सोचिए patient लह रहा है surgery कराके मिटी का पानी आ रहा है खान को ठीक तरिकल से जैसा उसको चाहिए नहीं दिया जा रहा है तिसरा चीज़ साफ सफाई नहीं है maintenance नहीं है एक DRN को रख़ आप सारा काम करा रहा हो चोटा ची़ जो भी आपका खाने का पैसा आ वो यह अपने पॉकेट में बाट रहे हैं उसे वापस में मिलके जब डिरेक्टर IP&T ने ये अभी थीन मेना होने को आया है जब एक क्लियर कट बोल दिया है कि आप कीचन नहीं चला ये आप अपना काम करिये कीचन को बंद कर दीजे या प्राइटाजेशन कर दीजे तो ये डिरेक्टर IP&T का बात क्यों नहीं सुने क्या डिरेक्टर IP&T इसको इपर स्टेप लिया या जानकरी प्राइट करी की कोशिश की कि उसका जो बोताबिक रूल के इसाब से वो काम नहीं कर रहे है ऐसा क्यों तो मेरा ये रिक्वेस्ट है हमारे होनेबर लट्टनें गवर्न चिफ सेकेटरी IP&T डिरेक्टर IP&T सेकेटरी इवन मेंबर ओपरलिमेंट आप लोग दो पोर्ट बे से डिरेक्ट बिल ली जाते हो ना तो कोई चिन्ह जाता है ना कोई कैलकळा जाता है ना कोई विजाग जाता है आप लोग को यहां का इस्थिती बिलकुल भी नहीं पता क क्या चल रही है याँ पर आप सदंट डेथ अप जाईए विजिट करिये आपको पता चलेंगा वह पर क्या चल रही है यह जो हो रही है यह बिल्कुल गलत रही हो रही है और आप इसके उपर तुरंत डैक्षन लिजे स्टाफ को से ट्रांस्वर कीजिए नया स्टाफ डिपीट करिए यह है मेरा आप लोग से रिक्वेस्ट धन्यवार देखिए अब जैसे कि हमारे हिंदुराष्ट्र शक्ति के प्रेसिडेंट हमारे राकेश भाई ने जो कहा है यह बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही गंभीर विश प्रोसा रहता है उनके अंदर में जो खास करके जैसे बोला गया है कि ट्रीट्मेंट के लिए जो जाते हैं उनका मतलब हेल्थ के प्रती हाईजेनिक होना और एक नीट एन क्लीन एंवर्मेंट में रहना बहुत इंपॉर्टेंट होता है और आये दिन हम लोग देखते हैं कि देखे यह अड्मिस्टेशन का जो रवया रहता है खास करके हमारे आईलेंडर्स के उपर में यह मेरा ख्याल से अब थोड़ा चेंज करना पड़ेगा क्योंकि हर एक सेक्टर में देख लीजिए नॉट ओनली इन अपका अपका गेस्टाउस का बारे में जो कंप्लेंस आया है यह आज का नीए बहुत काफी पुराना कंप्लेंस भी है हमारे पास में लेकिन इसको नजर अंदाज किया ज इशू है यह मेरा ख्याल से हर एक डिपार्टमेंट में कुछ ना कुछ ट्रांस्फर का इशू रहा है जो अपने लोग है जो अपने करीबी लोग है उनका ट्रांस्फर जो है ऐसे जगों पर किया जाता है और वहां से हटाया नहीं जाता है दुबारा की उनको सुविदा उनको आराम रहे काम करने में लेकिन ऐसा नहीं होता है ये वर्ताओ जो है ये सही नहीं है धिरे धिरे पब्लिक को और हम जैसे लोगों को सारा डिटेल्स पता चल रहा है और नेक्स टाइम जो है हम हेल्थ डिपार्टमेंट के लिए भी हम बोलेंगे ऐसे ही ट्रांसफर का इ को यहां पर मंगाया जा रहा है तो इस बारे में हम लोग नेक्स टाइम बात करेंगे और रही बात हमारे जो नए चुने हुए MP की मुझे पूरा आशा है कि आज राकेश भाई ने जो गंभीर आरोप हमारे अंडमान गेस्टाउस को लेकर लगाए हैं ये MP साहब बहुत ही सीरियसली लेंगे और जो भी सही रहे उनके मुदाबिक या फिर जो भी कारवाई होना चाहिए ये तूरंथ से तूरंथ हो ये हमारा हिंदू राष्ट्र शक्ती के तरफ से एक डिमांड रहेगा थैंक्यू सो मुच अंदमान से जुड़ी सभी छोटी वड़ी खबरे देखने के लिए हमारे अपने न्यूज आप तक यूट्यूब चानल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकोन प्रेस करना ना भुलें हमारा अपना न्यूज आप तक आप सच देखेगा अंदमान